नमस्कार, मैं हिमांशु और इस वक्त आप देख रहे हैं N27 news. राजधानी दिल्ली की metro अब अश्लीलता का गढ़ बनती हुई नजर आ रही है। अब metro को छोड़कर सड़कों की भी मैं बात करूं तो वहां पर भी ऐसा ही है। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, ऐसा कह रहे हैं यूजर्स। यूजर्स ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि Instagram पर आए दिनों ऐसी रील्स, ऐसी वीडियोस सामने आती हैं, ऐसी पोस्ट सामने आती हैं जिन्हें देखने के बाद अब इस बात को कहने में कोई संकोच नहीं करना चाहिए। दिल्ली मेट्रो भी इन तमाम चीज़ों को लेकर बार-बार एडवाइजरी जारी करती है, सूचना जारी करती है कि metro में अश्लीलता ना फैलाई जाए, metro में कैमरे ना चलाए जाएं, रील्स ना बनाई जाएं, अश्लील हरकतें ना की जाएं, पर उसके बावजूद भी लोग अपनी हरकतों से बाज आते हुए नजर नहीं आते हैं। जी हाँ, अब ऐसा ही हुआ है। होली का वक्त था, दो लड़कियां metro में रील बना रही थी, गाना चल रहा था रंग लगा दे रे मुझे रंग लगा दे रे। जी हाँ, इस गाने पर दोनों ही लड़कियां बेहद अश्लील ढंग से एक्टिंग करती हुई नजर आ रही थी, एक दूसरों को रंग लगा रही थी। metro के फर्श पर जहां बैठना सख्त मना होता है, जहां पर बैठने के लिए चालान भी अलग से डीएमआरसी द्वारा जारी की गई है, चालान की एक अलग लंबी लिस्ट, पर उसके बावजूद लोग जो हैं वो लगातार metro के फर्श पर बैठकर रील बनाते हुए नजर आते हैं। कोई metro में किसिंग कर रहा है, कोई metro में हगिंग कर रहा है, कोई metro के अंदर रील्स बना रहा है, अश्लीलता फैला रहा है। अब ये रील भी ऐसी ही है और ये रील आप सभी ने देख ली होगी। अब ये आपने देख ली है तो आप सोच रहे होंगे कि हिमांशु इस न्यूज़ में नया क्या है। अब इस न्यूज़ में नया ये है कि जो लड़कियां इस रील्स को बना रही थी उन लड़कियों के लिए अब चालान जारी हो चुका है। अब लड़कियों ने तो साफ तौर से कह दिया हमारे पास चालान भरने के पैसे नहीं हैं। metro में होली और स्कूटी पर स्टंट करने वाली दोनों लड़कियों ने ये बात साफ तौर से कह दी है। नोएडा में जिन लड़कियों ने स्कूटी पर स्टंटबाजी और अश्लील तरीके से होली खेली थी, उन्होंने एक टीवी चैनल को इंटरव्यू देते हुए कहा कि उनके पास चालान भरने के पैसे नहीं हैं। उन्होंने कहा कि अगर लोगों को लगता है कि वीडियो अश्लीलता पूर्वक थी, वीडियो से अश्लीलता फैल रही थी, तो वे अब से ऐसे कोई भी वीडियोस जो हैं वो नहीं बनाएंगी, सोशल मीडिया पर ऐसा कोई भी कंटेंट नहीं डालेंगी जिसकी वजह से अश्लीलता कहीं ना कहीं फैलती हुई साफ तौर से नजर आए। नोएडा में स्कूटी पर स्टंट करना लड़कियों को बेहद भारी पड़ गया। पहले 80,000 का चालान और अब गिरफ्तारी की तलवार। आप लोगों को बता दें इस महिला का नाम प्रीति है और प्रीति के Instagram पर तकरीबन तीन लाख पचास हजार फॉलोवर्स हैं। प्रीति ने बताया उनके Instagram पर दो अकाउंट्स हैं, जिनमें से एक अकाउंट पर चालीस हजार फॉलोवर हैं, वहीं दूसरे अकाउंट पर साढ़े तीन लाख फॉलोवर्स हैं। यूट्यूब पर भी दो चैनल हैं, जिनमें से एक चैनल पर एक लाख फॉलोवर हैं, वहीं दूसरे चैनल पर साढ़े आठ लाख फॉलोवर्स हैं। उन्होंने कहा कि हमारे पास इतने पैसे नहीं हैं कि वे इस चालान को भर पाएं। प्रीति ने कहा कि जिस पीयूष के साथ वे वीडियो बनाती हुई नजर आ रही थी वो पंद्रह दिन पहले ही उन्हें मिले थे और पंद्रह दिन मिलने के बाद उनका साथ जाना, वीडियो बनाना शुरू हुआ था और उसके बाद उन्होंने ये वीडियो बनाया जो सोशल मीडिया पर तरह तरह के कमेंट्स के साथ viral किया गया। लगातार Twitter पर एक अलग ही हैशटैग जो है इस वीडियो को लेकर चलाया गया, जिसके बाद प्रशासन ने बड़ी कार्रवाई की और एक मोटे अमाउंट का चालान इनके खिलाफ जारी कर दिया। तो इस वीडियो में आपने देखा किस तरीके से सोशल मीडिया का जो भूत है वो लोगों के सर चढ़कर बोल रहा है और जब ये भूत बोलता है तब लोगों के चालान भी कट जाते हैं। viral होना अच्छी बात है, पर viral इन्फ्लुएंसर आप कुछ ऐसे टॉपिक्स को लेकर बनिए जिन टॉपिक से समाज का भला हो, कहीं ना कहीं समाज में जो है एक संदेश आपके वीडियोस के जरिए जाए, ना कि अश्लीलता फैले। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मैं हिमांशु मुदगल, देखते रहें N27 news। बहुत बहुत धन्यवाद।
आप देख रहे हैं N27news, पकड़ हर खबर पर।